जय श्री कृष्ण, आप सभी को कैसे हैं आप? जय माता दी। नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएँ। नवरात्रों का छठा दिन आ चुका है। जी हाँ, कितने अच्छे से एक एक दिन बीतता जा रहा है। हम माँ की पूजा आराधना विधि विधान से कर रहे हैं, साथ में कुछ छोटे छोटे उपाय भी करें अपने जीवन को खुशहाल बनाने के लिए, सुख समृद्धि लाने के लिए। तो माँ के छठे स्वरूप अब माँ कात्यायनी की पूजा आराधना की जाएगी और ये जो छठा दिन नवरात्रों का पड़ रहा है वो शुक्रवार के दिन, बहुत ही दुर्लभ संयोग है। ये देखिए कि शुक्रवार का दिन वैसे ही माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। माँ कल्याणी नारायणी की पूजा की जाती है शुक्रवार के दिन। धन संपदा के लिए शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना की जाती है और वो भी पड़ रहा है इस दिन माँ के छठे स्वरूप माँ कात्यायनी की पूजा। नवरात्रि का छठा दिन शुक्रवार के दिन। तो ये जो लक्ष्मी योग बन रहा है इसमें कर लीजिए छोटे से उपाय। विवाह संबंधी अड़चनों को दूर करने के लिए, धन संपदा बढ़ाने के लिए, अपने व्यापार में वृद्धि के लिए, अपने घर में स्थिर लक्ष्मी का वास चाहते हैं तो जरूर से जरूर आज के दिन ये छोटे छोटे से उपाय करें। देखिए, सभी के घरों में माँ दुर्गा की पूजा आराधना की जा रही होगी, विधि विधान से आप भी कर रहे होंगे हवन पूजा पाठ विधि विधान से। आ, कोई चालीसा पढ़ रहा होगा, कोई सप्तशती का पाठ कर रहा होगा, मंत्र उपचार हो रहे होंगे। मगर आज के दिन आप माँ कात्यायनी की अगर सूर्य अस्त के बाद गोधूली बेला में विधि विधान से अगर पूजा कर लेते हैं, साथ में कुछ ये उपाय कर लेते हैं, इससे आपके घर में धन संपदा में वृद्धि होगी और स्थिर लक्ष्मी का वास होगा। देखिए, शुक्रवार का दिन है तो माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही खास उपाय लेके आई हूँ। और एक चीज आपको और बता दूं कि माँ कात्यायनी कुंडली में गुरु ग्रह से संबंधित होती है। देखिए, जब शादी विवाह की बात होती है तो गुरु ग्रह को जरूर देखा जाता है, वह विवाह के कारक माने जाते हैं। तो जब भी जिस बच्चे के विवाह में अड़चने बाधाएं बहुत ज्यादा आ रही हैं, वो कात्यायनी माँ की पूजा आराधना विशेष रूप से करें और विवाह संबंधी जो भी अड़चने हैं वो सारी दूर होती हैं। माँ उसके विवाह संबंधी हर अड़चनों को दूर करते, अच्छे घर में उसका विवाह संपन्न होता है, चाहे फिर वो लड़का हो या लड़की। इस दिन जरूर से जरूर विवाह संबंधी अड़चनों को दूर करने के लिए माँ कात्यायनी की पूजा करें और ये छोटे-छोटे से उपाय भी जरूर करें। माँ को शहद बहुत ज़्यादा अधिक प्रिय, तो आज के दिन माँ को शहद का भोग ज़रूर से ज़रूर लगाएं। तो चलिए, अब मैं बात करने जा रही थी आपके साथ कुछ ऐसे उपाय जो मैं आज खास लेके आई हूँ, जो आपको माँ कात्यायनी की पूजा आराधना के लिए करने हैं, जिससे आपके घर में सुख संपदा भी बढ़े, साथ में अगर दाम्पत्य जीवन में कोई समस्या चल रही तो वो भी साथ में दूर होगी, और अगर विवाह संबंधी अड़चनों को दूर करना चाहते हैं तो उसके लिए भी बहुत ही खास उपाय है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जय माता दी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो आज जो खास उपाय है वो देखिए, सुबह तो आपने पूजा आराधना कर ली, मगर जो आज खास उपाय है वो आपको गोधूली बेला में करना है। गोधूली बेला में आप नहा धो के स्वच्छ होंगे, लाल रंग के वस्त्र धारण करें, या पीले रंग के भी धारण कर सकते हैं। लाल रंग का आसन लेके बैठे आप माँ दुर्गा को आज अगर आप चाहते हैं कि आपकी विवाह संबंधी अड़चने दूर हो तो माँ को लाल रंग की चुनरी अर्पण करें। साथ में आपको हल्दी की गांठ लेनी है। हल्दी की गांठ आप पांच हल्दी की गांठ ले लीजिए, माँ कात्यायनी का स्मरण करते हुए अर्पण कर दे, गुरु ग्रह का स्मरण करें, अपनी विवाह संबंधी अड़चने बाधाएं जो भी है उसको याद करते हुए आपने ये जो हल्दी की गांठ है माँ को अर्पण कर देनी है। और हल्दी की माला आती है, हल्दी की जो माला होती है उस माला से आप माँ कात्यायनी के मंत्र का कोई भी आपको जो भी मंत्र आता है उस मंत्र से आपने जाप करना है। एक माला जाप कर लीजिए। और फिर ये हल्दी की गांठ देखिए, जिन बच्चों के विवाह में विलंब आ रहा है वो इन हल्दी की गांठ को उठा के अपनी तकिए के अंदर रख सकते हैं, अपने गद्दे के नीचे, मतलब जहां भी आप सोते हैं वहां पे इसे रख दीजिए। और बहुत ज़्यादा अड़चने बाधाएं हैं तो एक हल्दी की गांठ आप पीले रंग के धागे में लपेट के अपने सीधे हाथ की बाजू पे बांध लें या गले में आप धागे, धागे में भी लपेट के बांध सकते हैं। बाकी जो चार हल्दी की गांठ है उसे आप अपने बिस्तर में, अपनी अलमारी में कहीं भी संभाल के रख दीजिए। जो भी विवाह संबंधी अड़चने सारी दूर होंगी। अगर जिनका विवाह हो चुका है मगर उनके दाम्पत्य जीवन में प्रॉब्लम चल रही है, मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है, तो वो भी इस हल्दी की गांठ को उठा के अपने बिस्तर में जहां वो सोते हैं, उनका जो बेडरूम है वहां पे उसे रख दें। इस तरह से रखने से आपके जो भी मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है वो सारी दूर हो जाएंगी। तो ये छोटा सा खास उपाय ज़रूर से ज़रूर करें। और आज के दिन माँ अपने बच्चों की शीघ्र विवाह हेतु ये भी उपाय कर ले कि बच्चों के हाथ में आज आप हल्दी ज़रूर लगाएं, चाहे फिर वो लड़का हो या लड़की, आप हल्दी ले लें, चुटकी उसमें गंगा जल मिलाएं, पेस्ट बना दें और बच्चों के हाथ पीले करके उनके हाथों का थापा अपने मुख्य दरवाजे के बाहर दोनों तरफ लगवा दें। इस तरह से करने से बच्चे के विवाह संबंधी जो भी अड़चने बाधाएं वो ज़रूर दूर होंगी। और साथ में उनके सर से लेके पैर तक एक पीला धागा या लाल धागा ले लें, नाप लें, नाप के विवाह संबंधी अड़चनों की बाधाओं को दूर करने की प्रार्थना करते हुए इस धागे को आप तुलसी के पौधे की जड़ में बांध दें। ये तो आपके विवाह संबंधी अड़चनों बाधाओं को दूर करने के लिए है। अब जैसे कि शहद, माँ को शहद बहुत ज़्यादा प्रिय है। अगर आपके पति आपकी बात नहीं सुनते, बच्चे आपकी बात नहीं सुनते हैं, समस्या बहुत ज़्यादा चल रही है, आपकी लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं, छोटी छोटी बातों में कलेश हो जाता है घर के फैमिली मेम्बर्स के बीच में, तो आज माँ को शहद ज़रूर से ज़रूर चढ़ाएं और फिर उसको प्रसाद स्वरूप अपने पति को, अपनी पत्नी को ज़रूर से ज़रूर खिलाएं, बच्चों को खिलाएं, घर के जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनको खिलाएं। सभी आपका कहा सुना मानेंगे, आप भी उनका कहा सुना मानेंगे, आपसी प्रेम बढ़ेगा। इस तरह से शहद ज़रूर से ज़रूर आज माँ को अर्पण करें और फिर सभी लोग घर के जो हैं ग्रहण करें। अब देखिए शुक्रवार का दिन है, माँ लक्ष्मी नारायणी की पूजा की जाती है, स्थिर लक्ष्मी का वास चाहते हैं तो आज के दिन आप माँ को लाल पुष्प, कमल का फूल मिल जाए तो वो ज़रूर से चढ़ाएं, नहीं तो लाल पुष्पों की माला ले लें, पीले रंग के पुष्प ले लें। अगर गुलाब के फूल की माला अर्पण करें तो बहुत ही ज़्यादा अति उत्तम होगा, वो आप अर्पण कर दें।
माँ से प्रार्थना करें जीवन की जो भी आर्थिक समस्या है वो दूर हो सके। आज के दिन आप ज़रूर से ज़रूर पांच लक्ष्मी कारक कौड़ी लेकर आए, उन्हें लाकर आप एक कटोरी के अंदर हल्दी मिला दें। हल्दी के अंदर इसे पेस्ट के अंदर इसे अच्छे से हल्दी इस पे लगा दे कौड़ियों पे। फिर आप लाल रंग का कपड़ा ले या चुनरी ले सकते हैं, उसी के अंदर आप इसे रख दें और साथ में ग्यारह रुपये और रख दें और एक सुपारी रख के इसकी पोटली बना लें और ये पोटली आपने माँ लक्ष्मी को अर्पण कर दें, माँ दुर्गा को अर्पण कर दें। और फिर कमल गत्ता, कमल गत्ते की माला ले लें और कमल गत्ते की माला से आप माँ के बीज मंत्र ओम एम क्लीम चामुंडे विचय मंत्र का जाप कर सकते हैं। एक माला जाप कर लें। माँ लक्ष्मी के जो भी आपको बीज मंत्र आता है माँ लक्ष्मी का, उस मंत्र का जाप कर लें। इस तरह से ज़रूर से ज़रूर ये आप जाप करें। आपने जो ये सामान रखा है माँ के चरणों के पास में, जो पोटली बना के, ये सिद्ध हो जाएगी। इसे उठा के फिर अपनी तिजोरी में या कहीं पे भी आप जहाँ भी पैसा रखते हैं वहाँ पे रख दें। इससे आपके घर में स्थिर लक्ष्मी का वास होगा। पूरे साल भर आपके घर में माँ लक्ष्मी स्थिर रूप से वास करेंगे। आने वाले साल में भी देखिए, अब ये जो समय है इसके बाद दीपावली, उसके बाद नया साल शुरू हो जाएगा, तो पूरे साल का मतलब कि आने वाले साल में भी आपके घर में स्थिर लक्ष्मी का वास हो। आज के दिन आप खीर ज़रूर बना लें। देखिए शुक्रवार का दिन है, खीर बनाएं, खीर का भोग माँ लक्ष्मी को लगाएं, माँ दुर्गा को लगाएं, फिर परिवार के सभी सदस्य ग्रहण करें। तो इस तरह से करके आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं, माँ दुर्गा को प्रसन्न कर सकते हैं। छोटे छोटे से उपाय करें। आपके घर में आज श्री यंत्र है तो श्री यंत्र की पूजा आराधना ज़रूर से ज़रूर करें। श्री यंत्र ले ले, गंगा जल से साफ कर ले, साफ करके फिर उसकी पूजा आराधना करके अपनी तिजोरी में ज़रूर से ज़रूर रखें। इस तरह से उपाय करें। माँ को पान का बीड़ा ज़रूर अर्पण करें। तो इस तरह से आप अगर आप उपाय करते हैं, आज के दिन विधि विधान से माँ की पूजा आराधना करते हैं, अपने मुख्य दरवाजे पे एक चौमुखी दीपक प्रज्वलित करते हैं आज के दिन, तो आपके घर में सुख समृद्धि बरकत हमेशा बनी रहेगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखिएगा, जय माता दी ज़रूर लिखिए। और ये उपाय करके आपके जीवन में जो भी परिवर्तन आता है अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आपके कमेंट्स पढ़ के अच्छा लगता है। और अब मुझे आगे दीजिए, फिर मिलती हूँ कल कुछ ऐसे ही अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा आप सभी को, जय माता दी।